गौतम गंभीर अभी इंडिया के हेड कोच बनेही के लोगों ने सवाल करने शुरू कर दिये अभी अभी वो कोच बनेही के लोगों ने कह दिया कि यार ये तो हिपोक्रेट है हिपोक्रेट की बात इसलिए निकली क्योंकि गौतम गंभीर की एक स्टेटमेंट थी जहां पर उन्होंने कहा था कि अब इंडिया आगे बढ़ रहा है और ये देखकर अच्छा लग रहा है कि इंडियन क्रिकेट टीम अपने ही प्लेयर्स पर इतना भरोसा कर रही है कि उन्ह जब हम ऑस्ट्रेलियन कोचिस की तरफ देखते थे और ये मानते थे कि जी वहां से अगर वो कोच आएंगे तो वो हमें अच्छी क्वालिटी देंगे लेकिन उसके बाद जब रवी शास्त्री और रहु रवीडी कोचिंग में इंडिया ने काम किया तो फिर हमें ये समझ म में आ गया कि नहीं इंडियन कोचिस भी बहतर है इन फैक्ट गौतम गंभीर ने ये भी कहा था कि इमोशनली आपके साथ सिर्फ वही खिलाडी कनेक्ट हो सकता है जिसने ये जर्सी पहन कर इस देश के लिए खेला हो अगर आप किसी ऑस्टेलियन को ले आएंगे तो वो प्लेयर्स के डिमांड करी कोच पोजिशन के लिए जैसे उन्होंने कहा कि असिस्टेंट कोच चाहिए मुझे अभिशेक नायर अभिशेक नायर हम सबको पता है कि ये क्यार में उनके साथ थे और अभिशेक नायर इंडियन है तो यहाँ पर कोई बात नहीं आई लेकिन उस जादा बहतर है हालाकि गौतम गंभीर ने हैड़ कोच की बात कही थी लेकिन दो लोग गौतम गंभीर के इस फैसले के साथ हैं उनका सिर्फ एक कहना है कि जिदेखिये गौतम जो है वह क्वालिटी अबिलीव करते हैं गौतम ने मौनी मॉकल के साथ काम किया है गौतम ने रेयान टेंडूशकाटे के साथ क्या आम काम किया है और गौतम को ये बात पता है कि वो किस तरह का काम करते हैं। अगर साथ की बात करें तो मौनी मौकल जो है वो फॉर्मर टीमेट है कोलकाता नाइक राइडर्स के साथ गौतम गंभीर के साथ खेला है। लगनो सूपर जाइंस में दोनों ने साथ में काम किया है सपोर्टिंग स्टाफ बनके तो गौतम को बहुत अच्छे से बता है कि मौनी मौकल किस तरह के हैं वो किस तरह की कोचिंग देते हैं और इसी वज़ए से गौतम गंभीर जो हैं वो मौनी मौकल को डिमांड कर रहे है उसके साथ-साथ अगर आप रियांट इंडुशकाटे की बात करेंगे तो रियांट इंडुशकाटे और अब शेक नायर ये दोनों ही के क्यार में थे इनके साथ और उन दोनों के बारे भी गंभीर काफी अच्छे से जानते हैं तो अब सारी बात यहां पर आ रही है कि गौतम गंभीर being a head coach वो team के साथ बहुत ज्यादा connected रहेंगे obvious reasons हम सब को बता है कि गौतम गंभीर emotionally और किस तरह से team के साथ हमेशा से connected रहें और उनकी coaching हम सब ने देखी है कि कियार में किस तरह से supporting role में या staff member में किस तरह से उनके आने से impact हुआ था और वही impact team इंडिया को चाहिए लेकिन सवाल यहां पर बस यही आता है कि क्या गौतम गंभीर ने जिन लोगों की demand की है क्या वो demand जायज है क्योंकि अगर आप bowling coach की बात करें तो BCCI की तरफ से interest जहीर खान और लक्ष्मी पती बाराजी की तरफ था हमारे पास अच्छे ballers हैं जहीर खान इंडियन legend है जिस तरह से उन्होंने 2000 के एरा में बालिंग की है और जिस तरह से 2011 का उनका bowling spell था हम सब को याद है कि जहीर खान कितना important role play करते हैं जब हम Indian bowling unit की बात करते हैं तो मैंने सोचा क्यों आप से पूछता चलूँ कि गौतम गंभीर के आने के बाद जिस change का हम expect कर रहे थे उसमें कुछ changes हमें दिखने लगे हैं कुछ demands गौतम की आनी शुरू हो गई हैं कुछ लोग इसके साथ हैं कि जी नहीं गौतम जो है वो quality अबलीव करते हैं हाँ उन्होंने रैंट अंडुश काटे और मौनी मौकल को बुलाया सिर्फ इस वज़े से क्योंकि उनको उनका काम पसंद है and after all head coach तो इंडिया नहीं है तो मैंने सुचा आप से पूछता चलूँ कि जी जो पारस मामरे ने कहा था कि इंडिया के पास दो ऐसे बॉलर हैं जिनकी अच्छे से खातिरदानी होनी चाहिए जिनका ध्यान हमें रखना पड़ेगा यह दो नाम उन्होंने लिए थे तो जाते जाते बस मेरा यही सवाल की जिस तरह से पारस मामरे connected थे मौहमद शमी के साथ और जस्परीद बुमरा के साथ क्या उसी तरह से मौनी मौकल भी connect हो पाएंगे या फिर क्योंकि मौनी मौकल साउथ आफ्रिका से आते हैं तो वो उसे सिर्फ इस जॉब की तरह इस काम को करेंगे और BCCI को उनको hire नहीं करना चाहिए क्या आप गौतम गंभीर के साथ हैं क्या आप गौतम गंभीर की demands के साथ हैं क्या आपको लगता है कि गौतम गंभीर ने जो नाम लिये हैं जो demands की हैं वो उनको मिल जानी चाहिए क्योंकि गौतम जो है वो quality पर believe करते हैं और उनको पता है कि वो क्या कर रहे हैं आपो क्या लगता है आप गौतम के स्टेट्मेंट को इस डिसीजन को या इस डिमांड को किस तरह से देखते हैं मुझे कॉमें सेक्षिन में जरूर बताएं वीडियो कर पसंद आई हो तुसे लाइक और शेर जरूर करें